Hello and welcome to Tech Info YouTube channel. आज से हम Bootstrap के उपर एक complete tutorial series start कर रहे हैं, जिसमें आप basic से लेके advanced तक Bootstrap के concept को देखेंगे. तो चलिए start करते हैं उसकी definition के साथ में, कि Bootstrap क्या है? तो introduction में हम सबसे पहले बात करते हैं, कि एक open source है, यानि कि free में है, आप इसे download कर सकते हैं और install कर सकते हैं. यह JavaScript, HTML, CSS, इसका framework है. ठीक है? अब यह क्यों बना है? देखिए यह बना है creating responsive application के लिए. यानि कि responsive क्या होता है? जैसे ही आप अलग-अलग device में use करेंगे, जैसे मान लीजी आपने अभी desktop में कोई application, यानि कि कोई website open की है, तो आप जैसे mobile में उसे open करेंगे, तो उसका जो size है, उसके content अंदर का वो change हो जाएगा. यानि कि automatically adjust हो जाएगा mobile के हिसाब से. mobile में open हुई है, तो mobile के हिसाब से adjust हो जाएगा. tablet में हुआ है, तो tablet के हिसाब से screen adjust हो जाएगी. तो उसे कहते है responsive, देखिए ये bootstrap जो है वो mobile first approach है, यानि कि लिए बना ही mobile के लिए है, तो perfectly हम हमारी website को mobile में कैसे देख सकते हैं, इसलिए bootstrap बना है, तो ये कोई भी browser में आप इसे debug कर सकते हैं, यानि कि run कर सकते हैं, और इसमें आप क्या कर सकते हैं, easily कोई भी एक beautiful सी application create कर सकते हैं, इसके लिए आपको कोई UI का complex knowledge होना ज़रूरी नहीं है, कोई भी इसे सीख सकता है, और इसमें templates create कर सकता है, तो चलिए हम बढ़ते हैं next lecture की तरफ.